आज मैं आप लोग के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको हेल्थ बेनिफिट भी होगा एंड फाइनेंशियली बेनिफिट भी होगा। अगर आप ऑफिस में वर्क करते हैं, ऐसा वर्क है आपका जिसको कि आपको सिस्टम पे बैठ के वर्क करना पड़ता है एंड आपका जो वर्किंग टाइम है एट आवर्स है, टेन आवर्स है या फिर ट्वेल्व आवर्स है, तो कंटिन्यूसली अगर हम सिस्टम पे बैठ के काम करते हैं तो हमारा जो पोजीशन होता है कुछ इस टाइप से हम बैठे होते हैं, हम सिस्टम के सामने हमें देखना होता है। कंटिन्यूसली इस पोजीशन में बैठे बैठे क्या होता है, कई बारी हमें कुछ हेल्थ इश्यूज़ हो जाते हैं। जैसे कि अगर ये जो हमारा शोल्डर होता है, ये जो ये साइड होती है, इसको हम सर्वाइकल पेन भी कहते हैं। सर्वाइकल पेन नहीं कहते, जो ये होता है ना प्रॉपर, ये अगर आपका पेन हो रहा है कंटिन्यूसली आप बैठ के काम कर रहे हैं और ये जब एरिया पेन होने लगता है, काफ़ी पेन होता है, तो ज़्यादा पेन होने लगता है तो उससे क्या होता है आपके सिर में दर्द स्टार्ट हो जाता है, आपको हेडेक भी हो जाता है और इसके वजह से आपके बैक में पेन स्टार्ट हो जाता है अगर ये ज़्यादा बढ़ जाए तो। इस पेन की वजह से आपका काम में मन नहीं लगता है, काम करने का मन नहीं करता है, काफ़ी इरिटेशन होती है और आप कई बार क्या होता है कि कुछ फाइनेंशियली प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से आप छुट्टी भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपकी सैलरी डिडक्ट हो जाएगी। हो सकता है फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इसलिए हम छुट्टी नहीं ले पाते हैं, थोड़ा सा जो भी हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं उसको हम टॉलरेट कर लेते हैं एंड छुट्टी नहीं लेते हैं। तो अगर आप अगर आप छुट्टी नहीं करना चाहते हैं, वर्किंग करते करते इस पेन को अगर ठीक करना चाहते हैं, I can understand second question आपके माइंड में अराइज हो रहा होगा कि जो भी मैं एक्सरसाइज आपको बताने वाली हूँ वो ऑफिस में आप कैसे करेंगे, क्योंकि सबके सामने ऑफिस में आप एक्सरसाइज तो नहीं कर सकते, इतनी फैसिलिटी वहाँ पे नहीं होती कि आप ऑफिस में एक्सरसाइज करें। ये बोल कर कि हमें शोल्डर में पेन हो रहा है इसलिए हम यहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो देखिए, अगर आप छुट्टी नहीं करना चाहते हैं, I can understand कि कुछ फैमिली से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है, तो आप छुट्टी भी नहीं करना चाहते हैं ताकि आपकी सैलरी डिडक्ट ना हो, तो आप ऑफिस में रहते हुए कैसे करेंगे ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो ऑफिस में आप वॉशरूम में जाते होंगे फ्रेश होने के लिए या फिर टॉयलेट करने के लिए जाते होंगे, तो वहाँ पे दो तीन मिनट आप वहाँ पे भी एक्सरसाइज एक्सरसाइज को जो मैं बताने वाली हूँ वो कर सकते हैं, क्योंकि ये पेन काफ़ी अनटोलरेबल होता है, इसकी वजह से आपको काफ़ी प्रॉब्लम होती है, इरिटेशन होती है, गुस्सा भी आता है, चिड़चिड़ापन होता है, तो काम करने में मन भी नहीं लगता है। बट जो मैं आपको एक्सरसाइज बताने वाली हूँ उसको आप वॉशरूम में भी जाके कर सकते हैं, दो मिनट लगेगा। एंड जो मैं एक्सरसाइज आपको बताने वाली हूँ इस एक्सरसाइज को करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको इमीडिएटली रिलीफ मिलेगा। और अगर इस प्रॉब्लम से आप सफ़र कर रहे होंगे तो डेफिनेटली इसको करके देखिएगा, डेफिनेटली आपको रिलीफ मिलेगा और चार पाँच घंटे आप और भी काम कर सकते हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम सपोज़ कीजिए आफ्टर लंच स्टार्ट हुई है तो इसको आप कर सकते हैं, ऑफिस में सबके सामने नहीं कर सकते हैं, बट जब आप वॉशरूम जाते हैं उस टाइम वहाँ पे दो तीन मिनट निकाल के इसको आप कर लीजिए। करने के बाद आपको रिलीफ मिलेगा एंड तीन चार घंटे आप और वर्क कर सकते हैं, आप अपना डे कंप्लीट कर सकते हैं।
एंड हो सकता है कि जो मैंने एक्सरसाइज आपको बताने जा रही हूँ उसको आप मॉर्निंग में एंड इवनिंग में करेंगे तो ये कम्प्लीटली ठीक हो जाएगी एंड आपको डॉक्टर के पास भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट अगर आपको लगता है कि ये पेन नहीं ठीक हो रहा है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। बट इमीडिएटली अगर आपको रिलीफ चाहिए और बहुत ज़्यादा अर्जेंट वर्क है, आप छुट्टी नहीं करना चाहते हैं तो इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। कैसे आपको एक्सरसाइज को करना है चलिए अभी मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से करना है।
आपको इस तरीके से सीधे खड़े हो जाना है और सीधे खड़े होने के बाद अपने दोनों हैंड को सामने लेके आइए। एंड दोनों हैंड को आपको इस तरीके से बांधना है जैसे मैं आपको स्क्रीन पे शो कर रही हूँ। एंड इसको जस्ट आपको उल्टा कर लेना है जैसे आप देख सकते हैं। अब कंटिन्यू जो आपका हैंड है वो बिल्कुल सीधा होना चाहिए, स्ट्रेट होना चाहिए। अब देखिए इमेज में आप देख सकते हैं बिल्कुल सीधा रहेगा आपका हैंड। एंड टेन सेकेंड्स तक आपको इसी पोजीशन में खड़े रहना है एंड आपका जो सिर है बिल्कुल सीधा होना चाहिए। अब इसको आप ऊपर लेके जाएंगे एंड जब आप ऊपर लेके जाएंगे तो बिल्कुल कान के सीधे बिल्कुल आपका हैंड जो है वो होना चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए। और आप, आपका जो हाथ है वो जैसे मैंने आपको बताया था वो अपोजिट डायरेक्शन में ऊपर के साइड में होना चाहिए। टेन सेकेंड आपको होल्ड करना है। अगेन आप नीचे लेके आएंगे जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं। एंड इस तरीके से टेन सेकेंड्स आपको होल्ड रखना है एंड उसके बाद आप रिलैक्स होंगे। तो ये जो एक्सरसाइज है ये आप इजीली वॉशरूम में भी कर सकते हैं। I know कि ऑफिस में सबके सामने पॉसिबल नहीं है, अगर ऑफिस में सबके सामने पॉसिबल है, अलाउ है तो आप कर सकते हैं। इसको अगेन हमें रिपीट करना है। अगेन आपको हाथ को उसी तरीके से बनाना है एंड अपोजिट डायरेक्शन में बाहर की तरफ करना है। हाथ आपका बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए और सिर बिल्कुल आपका स्ट्रेट होना चाहिए। टेन सेकेंड्स के बाद आपको अपने हैंड को ऊपर लेके जाना है एंड बिल्कुल स्ट्रेट खड़े रखना है। कान से सीधी आपकी जो हैंड है वो सीधा ऊपर को जाना चाहिए एंड इस तरीके से टेन सेकेंड ऊपर करना है। एंड फिर अगेन आप डाउन आएंगे, अपने हैंड को लेके आइए और टेन सेकेंड्स तक अगेन आपको इस तरीके से रखना है एंड ये आपको रिपीट करना है टेन टाइम्स। टेन टाइम्स अगर आप कर लेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। जब आप इसको करेंगे तो आप देखेंगे इमीडिएटली आपको रिलीफ मिलेगा एंड हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देती हूँ कि जो आपका शोल्डर से पहले जो पेन हो रहा था, स्ट्रेस फील हो रहा था, इमीडिएटली आपको रिलैक्स फील होगा, क्योंकि मैंने इसे खुद करके देखा है। I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। Thank you and keep watching.